हेलो दोस्तों, आज हम एक जबरदस्त कंपैरिजन करेंगे आईफोन 16 प्रो मैक्स वर्सुस आईफोन 15 प्रो मैक्स के बीच आज हम देखेंगे डिस्प्ले, डैमेंशन, पर्फॉर्मंस, ऑपरेटिंग सिस्टम, स्टोरेज, रैम, कैमरा, बैटरी, सिक्योरिटी, आईपी रेटिंग, स्पीकर, कनेक्टिविटी और प्राइस के बारे में तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले के बारे में आईफोन 16 प्रो मैक्स में आपको मिलता है 6.7 इंच सूपर रेटिना XDR डिस्प्ले जो की HDR10 और Dolby Vision सपोर्ट करता है आईफोन 15 प्रो मैक्स भी 6.7 इंच सूपर रेटिना XDR डिस्प्ले के साथ आता है पर आईफोन 16 प्रो मैक्स का डिस्प्ले थोड़ा ज्यादा ब्राइट और कलर अकुरेट है यानि कि आपको बेटर व्यूइंग एक्सपिरियंस मिलेगा नेक्स्ट बात करते हैं डाइमेंशन्स की आईफोन 16 प्रो मैक्स थोड़ा स्लिम और लाइट वेट है इसका थिकनेस कम है आईफोन 15 प्रो मैक्स के कमपैरिजन में ये आपको एक बेहतर ग्रिप और हैंडलिंग एक्सपिरियंस देता है परफॉर्मन्स के मामले में आईफोन 16 प्रो मैक्स में लेटिस्ट A18 बायॉनिक चिप मिलती है जो की ज्यादा पावरफुल और एनरजी एफिशेंट है आईफोन 15 प्रो मैक्स के A17 चिप के कमपैरिजन में गेमिंग या हैवी टास्क्स में आपको स्मूथ और लैग फ्री एक्सपिरियंस मिलेगा ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो आईफोन 16 प्रो मैक्स iOS 18 के साथ लाँच हुआ है जो नए फीचर्स और इंप्रूफ्ट सिक्यूरिटी के साथ आता है आईफोन 15 प्रो मैक्स iOS 17 के साथ आता है लेकिन iOS 18 आपको और भी ज्यादा कस्टमाइजेशन और पर्फॉर्मेंस इंप्रूफ्मेंट्स देता है स्टोरेज आप्शन्स में भी थोड़ा अप्ग्रेड है आईफोन 16 प्रो मैक्स में आपको 1 TB तक की स्टोरेज मिलती है जबकि आईफोन 15 प्रो मैक्स 512 GB तक की स्टोरेज के आप्शन्स के साथ आता है यानि कि आपको ज्यादा स्पेस मिलता है आईफोन 16 प्रो मैक्स में कैमरा सेटप भी मेजरली अप्ग्रेड़ेड है iPhone 16 Pro Max में 48 Megapixel Primary Sensor के साथ Enhanced Low Light Performance और Better Zoom Capabilities है iPhone 50 Pro Max में भी 48 Megapixel Primary Sensor है पर iPhone 16 Pro Max में नए AI Algorithms के साथ और भी बेहतर Photo Quality मिलती है Battery Life में भी Improvement देखा गया है iPhone 16 Pro Max में आपको थोड़ा ज्यादा Battery Backup मिलता है Compared to iPhone 15 Pro Max Fast Charging और Wireless Charging Features दोनों में ही है पर iPhone 16 Pro Max थोड़ा Efficient है Security Features में भी Upgrade है iPhone 16 Pro Max में Face ID का नया Version और Improved Security Protocols है जोकि iPhone 15 Pro Max से ज्यादा Secure है IP Rating की बात करें तो दोनों ही Models IP68 Rating के साथ आते हैं यानि कि Water और Connectivity के मामले में दोनों Models 5G Support के साथ आते हैं लेकिन iPhone 16 Pro Max में Improved Wi-Fi 7 Support है जो Faster Internet Speeds और Better Connectivity प्रवाइड करता है Dust Resistance के लिए दोनों ही Models बहुत ही बहतरीन है Speakers के Case में iPhone 16 Pro Max में थोड़ा Better Sound Quality और Louder Volume मिलता है जो कि Movies और Music Experience को Enhanced करता है Connectivity के मामले में दोनों Models 5G Support के साथ आते हैं लेकिन iPhone 16 Pro Max में Improved Wi-Fi 7 Support है जो Faster Internet Speeds लास्ट अब हम बात करते हैं प्राइस की iPhone 16 Pro Max थोड़ा Costly है With a Starting Price of Around 1,29,999 जबकि iPhone 15 Pro Max का Starting Price है 1,19,999 है दोनों ही Phones Premium हैं पर iPhone 16 Pro Max का Price थोड़ा ज्यादा है तो दोस्तों ये था हमारा Comprehension iPhone 16 Pro Max और iPhone 15 Pro Max के बीच आपको कौन सा Model पसंद आया? Comment करके जरूर बताएं अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकॉन दबाना न भूलें ताकि आपको ऐसे ही Amazing Tech Updates मिलते रहें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में